नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के द्वारा लगातार फोन और मैसेज किया जा रहा है विद्यालय आवंटन को लेकर के, और आपने देखा होगा कि कल देर रात तक जो है हमारे बीच नौ जिला का विद्यालय आवंटन कर दिया गया है और जो भी जिला बच गया वहाँ के हमारे साथी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। और परेशान होने की बात भी है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी किए हुए लगभग डेढ़ महीना होने को है, लेकिन अभी तक उनको विद्यालय नहीं मिला। ओरिएंटेशन की यदि बात किया जाए तो लगातार ओरिएंटेशन में है, कई साथी हमारे डाइट में हैं, बाइट में हैं, कई साथी हमारे स्कूल से टैग हैं। जो डाइट में है, बाइट में है, वो तो अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं, दो साप्ताहिक ट्रेनिंग कर रहे हैं, अच्छी बात है, वहाँ पर रहना खाना सब कुछ फ्री है और कुछ सीख भी रहे हैं। लेकिन जो साथी हमारे विद्यालय जा रहे हैं उन्हें उन्होंने तो डाइट बाइट जो भी था वहाँ की ट्रेनिंग पूरी कर ली और विद्यालय से उनको टैग कर दिया गया है, और अभी तक यदि उनको विद्यालय नहीं दिया गया है, स्थायी विद्यालय नहीं दिया गया है, तो आप समझ रहे होंगे कि बिना वेतन का कब तक काम करेंगे, बिना वेतन का कब तक काम करेंगे, ये प्रश्न है उनका। और शिक्षा विभाग के पदाधिकारी से निवेदन भी कर रहे हैं लगातार कि क्या हुआ, मधुबनी का कहाँ आया जिला आवंटन। मधुबनी जिला में आप सभी को बता देना चाहता हूं भाई, सबसे लेट चल रही है। और मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर और गया, यहाँ के जिला शिक्षा पदाधिकारी को फोन करके आप लोग जरूर पूछें कि क्या हुआ, कब तक विद्यालय आवंटन किया जाएगा। कुछ आपकी भी तो जिम्मेदारी बन रही है। डीएम साहब की जिम्मेदारी थी, उन्होंने क्या किया नहीं किया ये हम सबके बीच में कोई जानकारी नहीं है। के के पाठक जी की जिम्मेवारी थी, उन्होंने लेटर के माध्यम से डीएम साहब को जिम्मेवारी दे दी। और आपको ये जान करके बड़ी दुख होगा कि 15 से 20 जनवरी तक विद्यालय आवंटन करना था, लेकिन अभी तक विद्यालय का आवंटन नहीं हो पाया। सिर्फ 9 जिला का विद्यालय आवंटन हुआ है, जो आप सभी के स्क्रीन पर है। बेगूसराय, भागलपुर, भोजपुर, कैमूर, खगड़िया, लखीसराय, मुंगेर और यहाँ पर नवादा और शेखपुरा, ये 9 जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी या वहां के जिला पदाधिकारी डीएम साहब ने सतर्की दिखाते हुए या जो कहिए, उन्होंने अपने जिला का विद्यालय आवंटन रैंडमाइजेशन तरीके से सचिवालय से पटना से करवा लिया। लेकिन और जो बच गए हमारे डीएम साहब या DO साहब, वो बच्चों के बारे में क्या नहीं सोच रहे हैं, ये आपका प्रश्न है। दरभंगा के DO ने तो कहा था कि हमारा हो गया, लेकिन अभी तक कहां हमारे बीच में आया उसका रैंडमाइजेशन वाली लिस्ट जिसमें विद्यालय का नाम लिखा होता है। तो साथियों, जिस जिस जिला का नाम यहाँ पर आपको नहीं दिखाई दे रहा है, आप अभ्यर्थी होने के नाते, शिक्षक अभ्यर्थी होने के नाते, गार्जियन होने के नाते आप पदाधिकारी महोदय से एक बार फोन करके जरूर पूछ सकते हैं। उनका फ़ोन नंबर मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूं, वहां से आप ले करके एक बार जरूर कॉल करके पूछिएगा कि साहब कब तक विद्यालय देने की संभावना है, कब तक विद्यालय मिलने की संभावना है, क्योंकि हम तो लगातार ओरिएंटेशन कर रहे हैं और ओरिएंटेशन में आपको पता ही है किसी भी किसी के भी घर में रहेंगे तो पाँच से दस दिन ही ना रहेंगे, किराया पे रहेंगे तो उनको पैसा भी देना होगा, रुपया भी देना होगा, और जाएंगे दूर दराज तो किराया भी लगेगा। ये पैसा आएगा कहाँ से? क्योंकि आपने जो अभी विद्यालय से हमको टैग किया है उसमें कोई वेतन का प्रावधान नहीं है। जब तक मैं विद्यालय में योगदान नहीं करूंगा, आप हमें पदस्थापन पत्र नहीं देंगे, तब तक हमें कोई वेतन नहीं मिलने वाली है। तो इसलिए आपसे करबद्ध निवेदन है कि जल्द से जल्द विद्यालय का आवंटन करवा दिया जाए। कई साथी का तो ये भी प्रश्न है कि के के पाठक जी जैसे पहले कार्य कर रहे थे वैसे उनके कार्य अब नहीं हो रही है, क्योंकि पहले के के पाठक जी के आवाज़ से ही लोग डरता था, अब तो लेटर का भी कोई महत्व नहीं है, क्योंकि उन्होंने तो कहा था 20 जनवरी तक ही विद्यालय का आवंटन कर देना है। अब तो भैया 2 फरवरी हो गया, 15 दिन ज़्यादा बीत गया, ये भी कुछ साथी का कहना है। तो देखिए सबकी अपनी अपनी मन की भावना है, कोई कुछ कहे ना कहे, मैं तो यही बोलूँगा कि के के पाठक जी की कार्यशैली बहुत ही अच्छी कार्यशैली है, वो चाहेंगे तो 2 दिन के अंदर में आपको विद्यालय पहुंचा सकते हैं। लेकिन हमें लगता है कि उनके संज्ञान में ये बात नहीं है कि विद्यालय का आवंटन अभी तक नहीं हो पाया है और शिक्षक अभ्यर्थी ओरिएंटेशन में परेशान हो रहे हैं, क्योंकि डाइट बैट वाली ओरिएंटेशन जो था, आरंभिक प्रशिक्षण 2 सप्ताह ही है, वो तो खत्म हो गया, अब विद्यालय में टैग कर दिया गया है। कहाँ से लाएंगे रुपया, कहाँ से क्या करेंगे? तो ये लिस्ट नौ, नौ पीडीएफ मेरे पास में उपलब्ध है और जैसे ही पीडीएफ मेरे पास में आएगा और जिला का आवंटन, मैं तुरंत all टी तैयारी चैनल के माध्यम से आपको सूचित करता हूं, सूचित करूंगा, विश्वास दिलाता हूं। पर आपसे विनम्र निवेदन है कि वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद साथियों।
साथियों, यदि आप बिहार सक्षमता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो किरण पब्लिकेशन ने आपके लिए पाठ्यक्रम पर आधारित बुक तैयार किया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ। एक बार जरूर संपर्क कीजिएगा, सौ प्रतिशत सफलता मिलेगी।